pt. Anil Pandey ji द्वारा प्रदत्त साप्ताहिक राशिफल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए जानते हैं साप्ताहिक राशिफल के बारे में। यह साप्ताहिक राशिफल 29 जुलाई से 4 अगस्त 2024 अर्थात विक्रम संवत 2081 शक संवत 1946 के श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की नवमी से श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तक का है। इस सप्ताह चंद्रमा प्रारंभ में मेष राशि में रहेगा। 29 तारीख को सात बजकर सत्तावन मिनट रात से वृष राशि में प्रवेश करेगा। 31 जुलाई को बारह बजकर ग्यारह मिनट से मिथुन राशि का हो जाएगा तथा 3 जुलाई को छः बजकर इकतीस मिनट प्रातः से कर्क राशि में गोचर करने लगेगा। इस पूरे सप्ताह सूर्य कर्क राशि में, मंगल और गुरु वृष राशि में, बुध सिंह राशि में, वक्री शनि कुंभ राशि में और वक्री राहु मीन राशि में भ्रमण करेंगे। शुक्र प्रारंभ में कर्क राशि में रहेगा तथा 31 जुलाई को एक बजकर आठ मिनट दिन से सिंह राशि में प्रवेश करेगा। इस सप्ताह विवाह, मुंडन और उपनयन के कोई भी मुहूर्त नहीं है। 31 जुलाई को नामकरण, जीर्ण गृह प्रवेश और व्यापार का मुहूर्त है। 1 अगस्त को व्यापार और जीर्ण गृह प्रवेश का मुहूर्त तथा 2 अगस्त को अन्नप्राशन का मुहूर्त है। इस सप्ताह 31 जुलाई को अमर शहीद उधम सिंह का शहीदी दिवस है और 4 अगस्त को हरियाली अमावस्या का पर्व है। इस सप्ताह 30 जुलाई को सात बजकर छब्बीस मिनट प्रातः से छः बजकर बत्तीस मिनट शाम तक और 2 अगस्त को तीन बजकर उनतीस मिनट दिन से तीन बजकर सत्ताईस मिनट रात तक भद्रा है। इस सप्ताह 30 जुलाई को सूर्योदय से एक बजकर सात मिनट दिन तक, 31 जुलाई को सूर्योदय से रात अंत तक, 2 अगस्त को बारह बजकर पाँच मिनट दिन से रात अंत तक और 4 अगस्त को सूर्योदय से एक बजकर पैंतालीस मिनट दिन तक सर्वार्थ सिद्ध योग है। आइए अब हम राशिवार राशिफल की चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मेष राशि की। इस सप्ताह आपका और आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। धन लाभ में कमी आएगी, आपके सुख में वृद्धि होगी। माता जी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, आपको अपनी संतान से सहयोग मिल सकेगा। छात्रों की पढ़ाई ठीक ठाक चलेगी, भाग्य साथ देगा। कार्यालय में आपको सतर्क रहना चाहिए। इस सप्ताह आपके लिए 29 जुलाई और 3 अगस्त किसी भी कार्य को करने के लिए उपयुक्त हैं। सप्ताह के बाकी दिन ठीक ठाक हैं। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन राम रक्षा स्तोत्र का जाप करें। सप्ताह का शुभ दिन रविवार है। वृष राशि, इस सप्ताह आपके सुख में वृद्धि होगी। माता जी के स्वास्थ्य में थोड़ी समस्या आ सकती है। भाइयों के साथ संबंध सामान्य रहेंगे। थोड़ी बहुत तकरार की उम्मीद भी बनी रहेगी। कार्यालय में आपको सावधान रह करके कार्य करना चाहिए। दुर्घटनाओं से आपको बचकर रहना चाहिए। इस सप्ताह आपके लिए 30 और 31 तारीख बहुत अनुकूल है। 30 और 31 तारीख को आपके सभी कार्य संपन्न होने की संभावना है। 29 तारीख को आपको सावधानी पूर्वक कार्य करना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन विष्णु सहस्त्रनाम का जाप करें। सप्ताह का शुभ दिन बुधवार है। मिथुन राशि, इस सप्ताह आपका और आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य ठीक ठाक रहेगा। माता जी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु प्रति पिताजी के स्वास्थ्य में कुछ परेशानी आ सकती है। कचहरी के कार्यों में सावधानी बरतें। धन आने की अच्छी उम्मीद है। भाई बहनों के साथ संबंध सामान्य रहेंगे। भाग्य से कोई आपको मदद नहीं मिल पाएगी। इस सप्ताह आपके लिए 1 और 2 अगस्त भी कार्य करने के लिए लाभदायक हैं। 30 और 31 तारीख को आपको सावधान रहकर कार्य करना चाहिए। 31 या 4 तारीख को आपको धन प्राप्त हो सकता है। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप शनिवार के दिन शनि मंदिर में जाकर शनिदेव का पूजन करें तथा पूरे सप्ताह गरीबों के बीच में काले तिल का दान करें। सप्ताह का शुभ दिन शुक्रवार है। कर्क राशि, इस सप्ताह आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी आ सकती है। व्यापार ठीक चलेगा, परंतु लाभ में कमी हो सकती है। भाई बहनों के साथ संबंध ठीक नहीं रहेंगे। भाग्य से आपको कोई मदद मिलने की उम्मीद कम है। इस सप्ताह आपके लिए 29 जुलाई और 3 तथा 4 अगस्त किसी भी कार्य को करने के लिए अनुकूल है। 1 और 2 अगस्त को आपको सावधान रहकर कार्य करना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप काले कुत्ते को रोटी खिलाएं। सप्ताह का शुभ दिन सोमवार है। सिंह राशि, इस सप्ताह आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। अविवाहित जातकों के लिए विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। प्रेम संबंध में वृद्धि हो सकती है। जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी खराबी आ सकती है। कचहरी के कार्यों में सफलता मिल सकती है। कार्यालय में आपको सावधान रह कर के कार्य करना चाहिए। इस सप्ताह आपके लिए 30 और 31 जुलाई किसी भी कार्य को करने के लिए लाभवर्धक है। 3 और 4 अगस्त को आपको सावधान रहकर कोई भी कार्य करना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन मसूर की दाल का गरीबों के बीच में वितरण करें। मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर कम से कम 3 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। सप्ताह का शुभ दिन मंगलवार है। कन्या राशि, इस सप्ताह आपके पास धन आने की अच्छी उम्मीद है। कचहरी के कार्यों में सफलता मिल सकती है। आपके शत्रु शांत रहेंगे।
आपका या आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब हो सकता है। भाग्य से कोई विशेष आशा नहीं होगी। इस सप्ताह आपके लिए एक और दो अगस्त परिणामदायक है। उनतीस जुलाई को आपको कोई भी कार्य बड़ी सावधानी पूर्वक करना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन गरीबों के बीच में उड़द दान करें। दक्षिण मुखी हनुमान जी के मंदिर में जाकर कम से कम तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। सप्ताह का शुभ दिन शुक्रवार है। तुला राशि, इस सप्ताह आपका और आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। कार्यालय में आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। व्यापार में उन्नति होगी। आपको अपनी संतान से कम सहयोग मिलेगा। शत्रु शांत रहेंगे। दुर्घटनाओं से बचने का प्रयास करें। धन लाभ में वृद्धि होगी। इस सप्ताह आपके लिए उनतीस जुलाई तथा तीन और चार अगस्त किसी भी कार्य को करने के लिए शुभ है। तीस और इकतीस जुलाई को आपको कोई भी कार्य सचेत रह करके करना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन गरीबों के बीच में चावल का दान दें। शुक्रवार को मंदिर पर पहुंचकर पुजारी जी को सफ़ेद वस्त्रों का दान दें। सप्ताह का शुभ दिन शनिवार है। वृश्चिक राशि, इस सप्ताह आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी खराबी आ सकती है। आपके व्यापार में उन्नति होगी। धन आने की उम्मीद है। भाग्य आपका साथ देगा। माता जी का स्वास्थ्य थोड़ा खराब हो सकता है। इस सप्ताह 30 और 31 जुलाई को आप द्वारा किए गए सभी कार्य लगभग सफल होंगे। सप्ताह के बाकी दिन आपको सचेत रह करके कार्य करने की आवश्यकता है। तीन और चार अगस्त को भाग आपकी विशेष रूप से मदद कर सकता है। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें। सप्ताह का शुभ दिन मंगलवार है। धनु राशि, इस सप्ताह आपका और आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। भाग्य भी आपकी थोड़ी बहुत मदद करेगा। शत्रु शांत रहेंगे, परंतु अगर आप प्रयास करेंगे तो समाप्त भी हो सकते हैं। भाई बहनों के साथ तनाव हो सकता है। इस सप्ताह आपके लिए एक और दो अगस्त किसी भी कार्य को करने के लिए अनुकूल है। सप्ताह के बाकी दिन आपको सचेत रह करके भी कार्य करना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन भगवान शिव का अभिषेक करें। सप्ताह का शुभ दिन बृहस्पतिवार है। मकर राशि, इस सप्ताह आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आपको कुछ मानसिक तनाव हो सकता है। पिताजी और माताजी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। भाग्य से थोड़ी बहुत मदद मिल सकती है। दूर स्थान की यात्रा की संभावना है। इस सप्ताह आपके लिए उनतीस जुलाई एवं तीन और चार अगस्त किसी भी कार्य को करने के लिए अनुकूल हैं।
एक और दो अगस्त को आपको सावधान रह करके भी कार्य करना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन रुद्राष्टक का पाठ करें। सप्ताह का शुभ दिन शनिवार है। कुंभ राशि, इस सप्ताह आपके व्यापार में वृद्धि होगी। जीवन साथी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। अविवाहित जातकों के लिए विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। प्रेम संबंधों में वृद्धि हो सकती है। आपके सुख में थोड़ी कमी होगी। कार्यालय में आपकी स्थिति ठीक रहेगी। इस सप्ताह आपके लिए तीस और इकतीस जुलाई लाभदायक है। तीन और चार अगस्त को आपको संभल करके कार्य करना चाहिए। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन शिव पंचाक्षरी मंत्र का जाप करें। सप्ताह का शुभ दिन बुधवार है। मीन राशि, इस सप्ताह आपको अपनी संतान से सहयोग प्राप्त होगा। धन आने की भी उम्मीद की जा सकती है। भाग्य से आपको मदद मिलेगी। शत्रु थोड़ा परेशान कर सकता है। कार्यालय में आपकी स्थिति ठीक ठाक रहेगी। अगर आप प्रयास करें तो आप अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। इस सप्ताह आपके लिए एक और दो अगस्त फलदायक है। सप्ताह के बाकी दिन ठीक ठाक हैं। इस सप्ताह आपको चाहिए कि आप प्रतिदिन घर की बनी पहली रोटी गौ माता को दें। पंडित अनिल पांडे जी द्वारा श्री हनुमान चालीसा का विस्तृत विवेचना का एपिसोड तैयार किया जा रहा है, जिसे जानने के लिए आप आस्था ज्योतिष को सब्सक्राइब कर सकते हैं।